Hello my dear students, welcome to Veduauraa the smart learning app. मेरा नाम है अंकित श्रीवास्तव और आज मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ एक नया टॉपिक जिसका नाम है vitamin एंड डिजीज। तो स्टूडेंट्स, vitamin के बारे में आप लोगों ने प्राइमरी सेक्शंस में पढ़ा होगा। vitamin क्या है, आइए जानते हैं। सो स्टूडेंट्स, vitamin, a vitamin is an organic molecule that is an essential micronutrient which is which an organism needs in small quantities for the proper functioning of the metabolism. अब देखिए, एज पर डेफिनेशंस, आइए समझते हैं इसको। vitamin क्या है? vitamin एक तरह के माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, ठीक है। तो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? वो केमिकल सब्सटेंस जो कि काफ़ी स्मॉल क्वांटिटीज में हम लोग अपने बॉडी में लेते हैं, जिसकी वजह से हम लोग का बॉडी ग्रो करता है या फिर किसी डिजीज से लड़ने में वो असरदार होता है। तो देखिए, कुछ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। अब देखिए, जैसे कि आयरन, आयरन, ठीक है, आयरन हो गए, और आप बोल सकते हो मैग्नीशियम, मैग्नीशियम। स्टूडेंट्स, हम लोग माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की बात कर रहे हैं। तो देखिए, आयरन हो गया, मैग्नीशियम हो गया, उसके बाद फिर आप बोलो पोटैश, ठीक है, और भी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं। उसी में से एक माइक्रोन्यूट्रिएंट्स आपका होता है, उसी में से एक माइक्रोन्यूट्रिएंट्स आपका होता है क्या, तो vitamin. सो स्टूडेंट्स, vitamin आपका एक तरह का माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है जो कि काफ़ी स्मॉल क्वांटिटी में लिया जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारा बॉडी अच्छे तरीके से ग्रो करता है या फिर किसी भी डिजीज से लड़ने में हेल्प करता है, ठीक है। सो हमारे बॉडी को प्रॉपर तरीके से वर्क कराने के लिए vitamin ज़रूरी हैं। अब vitamin का कुछ सोर्स होता है, अलग-अलग vitamin होते हैं, उनके, उनके लिए अलग-अलग सोर्स होते हैं, है ना। तो आइए उन सभी के बारे में हम लोग एक एक करके जानेंगे, ठीक है students. So vitamin types and disease. अब देखिए, vitamin के कुछ टाइप्स होते हैं। आप लोगों ने सुना होगा vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K, ये सब है क्या आखिरकार? ये सब टाइप्स हैं vitamin के, और हर एक vitamin का अपना केमिकल नेम, अपना एक उसके कमी से होने वाले डिजीज और उसके कुछ मेन सोर्स होते हैं, ठीक है। तो उन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम लोग इस लेक्चर में समझेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, vitaminE की एक की अगर मैं बात करूं तो इसका केमिकल नेम होता है आपका रेटिनॉल। सो स्टूडेंट्स, इसका केमिकल नेम होता है retinol, this one. So chemical name आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके कमी से, इसके कमी से यानी कि किसके, vitaminA के कमी से, मैं यहां लिख देता हूं, इसकी डिफिशियंसी से, इसकी डिफिशियंसी से होने वाले कुछ डिजीज।
उसको हम लोग यहाँ पर समझेंगे। सो पहला है आपका नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी बोलते हैं इसको हिंदी में, यानी कि रात में नहीं दिखना, ठीक है। कुछ लोगों के साथ भी बीमारियां होती हैं तो वो किस वजह से होती हैं, वो vitaminA के कमी से होती है, ठीक है। नेक्स्ट आपका, नेक्स्ट आपकी डिजीज है improper growth and development of the body. अब देखिए कुछ लोगों को आपने देखा होगा वो लोग 30 साल 40 साल के हो जाते हैं लेकिन उनकी ग्रोथ काफ़ी कम हो जाती है, मतलब कि वो लोग उनकी हाइट काफ़ी कम रह जाती है, या फिर आप बॉडी की बात कर सकते हो तो काफ़ी दुबले पतले लोग रह जाते हैं, ठीक है। तो यही यहाँ पे बोल रहा है improper growth and development of the body, ठीक है। अब देखिए infection in throat and chest, throat और चेस्ट में कुछ इंफेक्शन होना, ठीक है। तो vitaminA की कमी से एक और रोग हम लोग यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं, थ्रोट यानी कि गला और चेस्ट यानी कि आपका सीना, ठीक है। सो थ्रोट एंड चेस्ट में इंफेक्शन का कारण भी आपका vitamin ए की कमी है, ठीक है ना। सो इसके डिफिशियंसी से कुछ यहाँ पर डिजीज हमने पढ़ा। अब देखिए इसके कुछ मेन सोर्स है, best source of vitamin A. तो आइए वो क्या क्या है, किस किस फूड में vitaminA पाया जाता है। अब ऐसा तो नहीं है कि vitaminA कहीं मार्केट में मिल रहा है तो यार खरीद कर ले आओ जिसकी वजह से हम लोग को ये बीमारियां नहीं होंगी, नहीं, ये कुछ फूड्स में पाए जाते हैं, कुछ स्पेसिफिक फूड्स हैं इसके लिए। तो आइए जानते हैं उसके बारे में। सबसे पहले स्टूडेंट्स नट्स, नट्स में then eggs, then fish, green leafy vegetables जैसे कि स्पाइनेच हो गया, आपके पार्सली हो गए, ब्रोकली हो गई, डेयरी प्रोडक्ट्स, डेयरी प्रोडक्ट्स में आपका घी हो गया, बटर हो गया, है ना, मिल्क हो गया, तो ये सारे vitaminA के कुछ सोर्स हैं। अब देखो येलो कलर्ड फ्रूट्स जैसे कि मैंगो यहाँ पर आप देख सकते हो, और बनाना हो गया, ठीक है ना। अब देखो इस फिगर में, इस फिगर में आप लोग कुछ vitaminA के सोर्स देख रहे हो। देखो जैसे कि ब्रोकली, मैं एक एक करके उसको भी क्लियर कर देता हूँ, ठीक है ना। अब देखो ब्रोकली, देखो यहाँ पर ब्रोकली है, फिर आपका पार्सली, देन स्पिनच भी एक होगा, और भी जो ग्रीन लीफ वेजिटेबल्स हैं वो सारे इस कैटेगरी में आएंगे। किसके कैटेगरी में? सो vitaminA के कैटेगरी में। नेक्स्ट एग्स हो गए, और फिर यहाँ पर आपको और क्या दिख रहा है, कुछ यहाँ पे फ्रूट्स दिख रहा है, एप्पल हो गया, ग्रेप्स हो गया, और आपका क्या वाटरमेलन हो गया, ठीक है ना। तो इन सब कुछ फ्रूट्स में भी ये vitaminA पाया जाता है। और आप इस पिक्चर में देख सकते हो, जो कुछ छूट गया हो तो आप इसको देख के समझ सकते हो, ठीक है ना। सो यहाँ ये बात रही आपकी vitaminA की। अब हम बात करेंगे इसके आगे VitaminB की। तो VitaminB की बात शुरू करते हैं। आइए सो vitamin बी, इसका केमिकल नेम थायमीन, इसका केमिकल नेम होता है थायमीन। अब मैं आपको एक बात बता दूं, जब नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आऊँगा इसका, तो vitamin आप लोग थायमीन के बारे में मैं आपको और अच्छे तरीके से समझाऊंगा, मतलब कि vitamin बी के बारे में। सो vitamin बी में भी काफ़ी टाइप्स होते हैं। आप vitamin बी टू उठा लो, बी थ्री उठा लो, बी फाइव उठा लो, बी सिक्स उठा लो, बी सेवन उठा लो, बी इलेवन, बी ट्वेल्व, इस तरह के कुछ vitamin vitamin बी के कुछ टाइप्स हैं, ठीक है ना। सो जब हम लोग vitamin बी के टाइप्स के बारे में समझेंगे तो आप लोग एक एक करके सारा कुछ समझोगे, ठीक है। सो इसका केमिकल नेम क्या है? इसका केमिकल नेम है थायमीन। अब इसकी डिफिशियंसी से, इसकी डिफिशियंसी से कौन कौन सी डिजीज होती है? सो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट डिजीज है बेरी बेरी। देखिए स्टूडेंट्स, ये आपके स्किन का एक डिजीज है, ठीक है। आप इस पिक्चर में देख सकते हो, इस हाथ को देखो, काफ़ी आपको यहाँ पे रेड स्पॉट्स देखने को मिल रहे होंगे। ये देखिए, ये सारे हैं ना। सो ये सारे स्पॉट्स आप लोगों को ये बचपन में या फिर अभी किसी चीज़ के इन्फेक्शन की वजह से हुआ होगा। सो वो सारा क्या है, बेरी बेरी, बेरी बेरी का ही एक पार्ट है, ठीक है ना। और वो होता किस वजह से है? सो vitamin बी की डिफिशियंसी से होता है। सो ये होता किस वजह से है? सो vitamin बी की डिफिशियंसी से होता है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। अब देखिए, अब ये भाई कोई नहीं चाहेगा कि कोई रोग उसको हो, तो उससे बचने के क्या क्या उपाय, मतलब कि क्या vitamin बी का मेन सोर्स है, आइए उसके बारे में समझते हैं। सो मीट, स्टूडेंट मीट, जो लोग नॉन वेजिटेरियन होंगे उनका ये काफ़ी फेवरेट फूड है। देन सी फूड, जो समुद्र के किनारे आपको फूड मिलता है, जैसे कि आप फिश बोल लो, कुछ लोग केकड़े भी खाते हैं। Then poultry, eggs, dairy products, कुछ प्रोडक्ट्स इसमें vitaminA वाले भी है, मतलब कि VitaminA भी पाया जाता है इन फूड्स में। आप लोगों ने पिछले स्लाइड में समझा है इन सभी चीज़ों को। Then legumes, leafy green vegetables, seeds. देखो इस पिक्चर के माध्यम से आप समझ सकते हो, ये देखो मीट में मैंने बात किया था, ये आपको मीट दिख रहा है, ठीक है। ये देखो, फिर आपका ये सी फूड में एक फिश आ गया, ठीक है ना। और आप देखो यहाँ पर कुछ लीफी ग्रीन्स आपको यहाँ मिल जाएंगे, देखो ये वाले, है ना। सो ये सारे आपके क्या हैं, vitamin बी के कुछ मेन सोर्स हैं, ठीक है। सो यहाँ तक बात हुई आपकी vitamin बी के बारे में। अब समझेंगे हम लोग VitaminC के बारे में। और मैं स्टूडेंट्स एक बार आपसे और बोलूँगा कि vitamin बी में हम लोग इसको और ब्रॉडली पढ़ेंगे। क्यों पढ़ेंगे? क्योंकि इसके काफ़ी सारे टाइप्स होते हैं। वो सारे टाइप्स क्या हैं वो नेक्स्ट वीडियो में आप लोग जानोगे।
अब शुरू करते हैं students vitamin C. So vitamin C क्या, vitamin सी का केमिकल नेम क्या होता है? So students ascorbic acid is the chemical name of vitamin C, ठीक है ना। और ये जितनी भी चीज़ें लिखी हुई हैं, जैसे केमिकल नेम है, आपके डिजीज हो गए, best source of vitamin C, ये सारी चीज़ें अगर आप लोग किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो एस्कॉर्बिक एसिड इसका केमिकल नेम हो गया। अब इसका डिजीज यानी कि इसकी डिफिशियंसी से कौन सा डिजीज आपको होगा। सो स्कर्वी, आप यहाँ देख सकते हैं स्कर्वी क्या होता है, आपके जो गम्स हैं यानी कि आपके जो मसूड़े हैं उसमें ब्लीडिंग आने लगेगी, उसमें ब्लीडिंग आने लगेगी। आप इस पिक्चर में देख सकते हो, यहाँ पर एक भाई साहब का मुंह खुला है और ये देखो, ये दिख रहा है, ये देखो, ये आपको गम्स में ब्लीडिंग दिख रही है, ये वाली। सो यही आपका स्कर्वी है, ठीक है। ये पूरे आपके पूरे टीथ वाले पार्ट में हो सकता है, ठीक है। तो इससे बच के रहना है, काफ़ी खतरनाक। Best source of vitamin C, अब हम बात करेंगे कुछ इसके बेस्ट सोर्सेज के बारे में। सो साइट्रस फूड, देखिए जो फ्रूट रसीले होते हैं, यानी कि कौन सा हो गया, ऑरेंज बोल लो, वेजिटेबल्स में आप टोमेटो बोल सकते हो, है ना। और कुछ साइट्रस फ्रूट्स के बारे में जानते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखो इस पिक्चर में दिया हुआ है कीवी, कीवी भी आपका एक साइट्रस फूड में आता है। स्ट्रॉबेरीज ये देखो, then orange, orange plus orange juice, दोनों ही आपके best source of vitamin C है, ठीक है। अब यहाँ देखो कुछ वेजिटेबल्स की बात करते हैं, कुछ वेजिटेबल्स की बात करेंगे तो आपको देखिएगा रेड पेपर, ठीक है ना, ये आपके जनरली पिज़्ज़ा वगैरह आप लोग खाते होंगे तो उसमें यूज होता है टॉपिंग्स के रूप में, सो रेड पेपर, ठीक है ना। ब्रोकली, नेक्स्ट में ब्रसेल्स स्प्राउट्स। तो यहाँ तक बात हो गई आपकी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स की। तो ये फ्रूट्स और वेजिटेबल्स इन टाइप्स के आपके vitamin सी के बेस्ट सोर्स हो गए। अब कुछ जूसेस में मैंने आपसे कहा था ऑरेंज में आपका ऑरेंज जूस भी चलाएगा, ठीक है ना। ये देखो ग्रेप फ्रूट, टोमेटो जूस, ठीक है। तो ये सारे कुछ vitamin सी के मेन टाइप्स हो गए, ठीक है ना। इस डिजीज को याद रखिएगा, स्कर्वी, vitamin सी की डिफिशियंसी से होने वाली डिजीज स्कर्वी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो स्टूडेंट्स VitaminD, अभी तक हमने बात करी vitamin A, vitamin B, vitamin C के बारे में, ठीक है ना। अब हम बात करेंगे VitaminD के बारे में। अच्छे से इसको सुनिएगा, एक बार फिर से रिवीजन करेंगे एंड ऑफ द क्लास, लेकिन ठीक तरीके से सुनते जाना है क्योंकि सुनने से ही सारा कुछ याद हो जाएगा। मेरी बातों को जितना ज़्यादा सुनोगे आपको अपने आप याद हो जाएगा, दूसरी फिर इस, इस टॉपिक को दोबारा पढ़ने की ज़रूरत लगभग नहीं पड़ेगी। अब देखो VitaminD का एक दूसरा नाम है, इसको हम लोग एक और नाम से बोलते हैं, यानी कि सनशाइन vitamin, यानी कि सूरज की रोशनी से भी हम लोगों को VitaminD मिलता है, तो इसका नाम ही रख दिया गया है क्या, सनशाइन vitamin. अगर आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा तो मैं यहाँ लिख देता हूँ sunshine vitamin. So what is another name of vitamin D? It is sunshine vitamin, ठीक है। तो इसको दिमाग में बैठा करके चलना है, ठीक है ना। तो सनशाइन vitamin, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसका केमिकल नेम क्या है? देखिए स्टूडेंट्स, मैं केमिकल नेम पे बहुत ज़्यादा जोर कर रहा हूँ, ठीक है ना। केमिकल नेम आपसे एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, पूछे जाते भी हैं, ठीक है ना। सो कैल्सीफेरॉल, अब देखो इसको याद करने का बेस्ट तरीका क्या है, मैं इसके बारे में एक और चीज़ बता देता हूँ। हड्डियों से जुड़े हुए जो रोग होते हैं, यानी कि बोन से रिलेटेड जो डिजीज होती हैं, उसका भी कारण VitaminD की डिफिशियंसी ही होती है। और आप लोगों को पता है कि VitaminD की कमी से जो डिजीज होती है, तो मैंने आपको बताया जैसे कि कि हड्डियों में रोग होता है, ठीक है ना। सो आपके बोन्स में कुछ डिजीज होंगे, ये तय है। तो आप लोग जानते हो कि जब बोन्स में कोई डिजीज होता है, मतलब बोन से रिलेटेड कोई बीमारियां होती हैं, ठीक है ना, तो बोन कमजोर हो गया, बेंड हो गया, तो उसमें आप लोग क्या सबसे ज़्यादा लेते हो, कैल्शियम। आपका यहाँ VitaminD का एक मेन सोर्स भी है कैल्शियम, ये देखो कैल्शियम टैबलेट्स। सो आप लोग केमिकल नेम इसका यहाँ से याद कर सकते हो, कैल्शियम का ये सी ए एल सी आई, ये देखिए कैल्सीफेरॉल। सो कैल्सीफेरॉल ये VitaminD का जो केमिकल नेम है उसको याद करने का बेस्ट तरीका। सो कैल्शियम से आप लोगों को हड्डियों के रोग सही होते हैं। सो कैल्सी कैल्शियम से आपका आ गया कैल्सीफेरॉल, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट सनशाइन, अब भाई इसका तो दूसरा नाम ही है, तो ये तो वैसे ही क्लियर है, ठीक है ना। अब यहाँ देखो ये एग यॉक्स, चीज, मशरूम, लगभग स्टूडेंट्स आप देखोगे कि जो vitamin A, vitamin B, vitamin C and vitamin D, आया आगे भी पढ़ोगे तो उसमें कुछ सोर्सेज ऐसे हैं vitamin के जो कि कुछ एक जैसे हैं, तो आप लोग उसको डिफ्रेंशिएट करते हुए चलिएगा, ठीक है ना। अब देखो जैसा कि मैंने आपको बोला, अब इससे रिलेटेड एक डिजीज के, के बारे में जानो, रिकेट्स या फिर नॉकनी। रिकेट्स या फिर नॉकनी ये कैसी बीमारी होती है भाई? तो हमने VitaminD को पढ़ने के बाद एक स्टेटमेंट को समझा था कि VitaminD के डिफिशियंसी से बोन से रिलेटेड बीमारियां होती हैं। अब क्या होता है, ये देखो रिकेट्स में क्या होता है कि आपकी जो हड्डियां होती हैं ना वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाती हैं। क्या होती हैं? काफ़ी सॉफ्ट हो जाती हैं। और जनरली अगर मैं बात करूं सो इस, ये हो गया आपके पूरे पैर की हड्डी, आपके पाँव की हड्डी है, ठीक है। सो अमूमन क्या होता है कि ये जो पोर्शन है आपका, ये जो पोर्शन है यानी कि ये दोनों पैर जो है ये आपका, इसकी हड्डियां सॉफ्ट हो जाएंगी और वो बेंड हो जाएंगी कुछ इस तरीके से। या तो ये वो बेंड होंगी तो एक तरफ आ जाएंगी, यानी कि दोनों एक तरफ आ जाएंगी एक दूसरे की तरफ, ठीक है, या तो अलग हो जाएंगी या फिर दूर भागेंगी। तो यहाँ देख रहे हो एक एंगल बन रहा है यहाँ पे, देखो यहाँ पे एक आपको दिख रहा होगा एंगल बनते हुए। सो ये देखिए, ये दोनों ही आपकी VitaminD की डिफिशियंसी से होती हैं, ठीक है ना। देखो यही आपका रिकेट्स या फिर नॉकनी, रिकेट्स या फिर नॉकनी। अब इससे बचने का क्या उपाय है? इससे बचने का एक काफ़ी अच्छा सा उपाय है। अगर किसी को रिकेट्स है तो आप लोग अपने पैर को यानी कि इस वाले पोर्शन को अच्छे से बांध लो, किससे, रस्सी से, कपड़े से, कोई भी सॉफ्ट कपड़े से, ठीक है। और पाँच छः महीने तक, तीन महीना, चार महीना, पाँच महीना महीने तक इसको जब भी सो तो ऐसे बांध करके और पैर के बीच में एक पिल्लो रख के सोना है, ठीक है। पैर के बीच में एक पिलो रख के सोना है। उससे क्या होगा कि वो जो पोर्शन बेंड हुआ है कुछ इस तरीके से या फिर इस तरीके से, वो क्या होगा आपका, वो क्या होगा, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। ये देखो ये नॉर्मल है ना, नॉर्मल कंडीशन, ठीक है। सो ये आपको नॉर्मल हो जाएगा। सो रिकेट से बचने का सिर्फ यही एक उपाय है। बात बाकी अगर जितनी गोलियां खानी है तो खाओ, नो इशू। इस देखो इस पिक्चर में क्या दिया हुआ है, कुछ ये VitaminD के मेन सोर्सेज हैं। ये देखो मिल्क हो गया, सनलाइट, एग्स, मशरूम, हमने मशरूम का जिक्र नहीं किया था अभी तक। सो मशरूम VitaminD का, आप देखो पॉर्क, ये भी एक टाइप का मीठी है। बीफ लीवर, अब देखो सुअर का लीवर, सो VitaminD का सोर्स। देखो इतना इत, ये सारी चीज़ें आपको इतना दिख रही होंगी कि इसमें से हीट काफ़ी ज़्यादा जनरेट होता है, ये काफ़ी गर्म होती है, इनकी तासीर जो होती है काफ़ी ज़्यादा गर्म होती है, तो इसलिए VitaminD का मेन सोर्स ये है। सो VitaminD कभी भी आप लोगों को जैसे किसी फूड में अगर पहचानना हो कि VitaminD है कि नहीं, तो सबसे पहले देखो कि उसकी तासीर गर्म है या ठंडी है। मतलब तासीर क्या, उसका जो इंटरनल टेम्परेचर है, जैसे एक का जो इंटरनल टेम्परेचर होता है हाई होता है, ये सारे पॉर्क, बीफ लीवर, बहुत गर्मी पड़ रही है, बहुत गर्मी पड़ रही है, खाओ ये सब, खाओ ये सब, समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये सब कुछ मेन सोर्सेज हैं आपके VitaminD के। सो आइए नेक्स्ट बात करेंगे VitaminE के बारे में। सो देखिए VitaminE, इसके केमिकल नेम क्या है, टोकोफेरॉल। इसका केमिकल नेम क्या है, टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल इसका केमिकल नेम। नेक्स्ट इसकी डिजीज, इसकी डिफिशियंसी से जो डिजीज होती है उसका नाम है ह्यूमन सेक्सुअल फंक्शनिंग। अब देखो ये क्या, इसकी कमी से मेल या फीमेल दोनों में कुछ उनके सेक्स ऑर्गन्स में कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, ठीक है। सो इसकी डिफिशियंसी यही एकमात्र डिजीज़ है, बाकी और ज़्यादा कुछ इसमें आपको नहीं जानना है, ठीक है ना। ये मेल या फीमेल किसी में भी हो सकता है, ठीक है ना। सो केमिकल नेम जान लिया, डिजीज़ जान लिया। अब देखो कुछ इसके मेन सोर्स है। सो क्या कुछ आप खाएंगे जिससे आपको वो प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये देखिए प्लांट ऑयल्स, प्लांट ऑयल जैसे कि रेप सीड, फिर आप बात करोगे वेजिटेबल ऑयल, ये देखो ये सबसे मेन सोर्स है। Vegetable oil is the best source of vitamin E. Next sunflower, soya. देखो एक तरह से स्टूडेंट्स आपको सिर्फ यहाँ पे ऑयल, ऑयल का ही सोर्स मिलेगा। ये देखो सनफ्लावर ऑयल भी होता है, है ना। फिर आपका वेजिटेबल ऑयल दिया ही है, कॉर्न हो गया, ऑलिव ऑयल, फिर एक और ऑयल आ गया। देखो जितने भी ऑयल वाले पार्ट आ रहे हैं इन सबको ऐसे कवर कर लो। ये देखो, ये देखो, और आपके ऑलिव ऑयल, फिर व्हीट जर्म। अब देखो सीरियल्स या फिर सीरियल प्रोडक्ट्स, ठीक है ना। सो इन ये सब जो हैं आपके VitaminE के मेन सोर्स हैं। इस फिगर की मदद से जान सकते हो, विजुअली समझो। सनफ्लावर सीड्स, नेक्स्ट में एवोकाडो, ये जनरली आपको मिलेगा नहीं, ये काफ़ी हाई फाई लोग इसको लेना पसंद करते हैं, कारण है कि काफ़ी महंगा भी है और काफ़ी रेयरली मिलता भी है। नेक्स्ट में mango, so mango is also a source of vitamin E. फिर कुछ ग्रीन, ग्रीन वेजिटेबल्स की बात करें, सो ये spinach and broccoli. Next oils. देखो स्टूडेंट्स VitaminE, जैसे कि हम लोग जान रहे थे कि VitaminD जब भी आए तो उसके मेन सोर्स को जानने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, किसी भी फूड का जो इंटरनल टेम्परेचर, जिस फूड का इंटरनल टेम्परेचर ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, तो VitaminD वहाँ पे होना ही होना है, ठीक है ना। ज़रूरी नहीं है, मतलब कुछ केसेस एक्सेप्शनल होते हैं, लेकिन जो है उसको समझना है। मतलब जो ज़्यादा लोग <clears throat> ज़्यादा फ्रूट सोर्सेज हैं, ज़्यादा सोर्सेज किसके हैं आपके, जिसमें हीट ज़्यादा हीट ज़्यादा है, उष्मा ज़्यादा ज़्यादा है, है ना। अब देखो स्पिनच एंड ब्रोकली समझा, फिर olives and olive oil. Next kiwi, ये आपका एक साइट्रस फूड फ्रूट है, ठीक है। देन नट्स, पोमोग्रेनेट सीड्स, अनार। तो ये कुछ आपके हो गए VitaminE के मेन सोर्सेज, ठीक है स्टूडेंट्स। आई होप आप लोगों को प्रॉब्लम नहीं होगी समझने में। Vitamin के, सो स्टूडेंट्स आइए समझते हैं VitaminK, यानी कि VitaminK के डिफिशियंसी से क्या डिजीज होती है, क्या इसका केमिकल नेम है। सो स्टूडेंट्स इसका केमिकल नेम मेनाक्विनोन, मेनाक्विनोन, ये हो गया आपका chemical name. Next disease. So देखो स्टूडेंट्स, होता क्या है ना कि जब कभी हम लोगों को कहीं चोट लगा हुआ होता है, कुछ आ, लोग आ, ये सुने होंगे कि ब्लड क्लॉट हो गया है, मतलब वो निकला ही नहीं बहुत समय से। तो जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर, ये किसी लड़की का हाथ है। हुआ क्या है इसमें कि इनको चोट लगा है और ये ब्लड जो है क्लॉट होके रह गया है। ब्लड का थक्का बनना बोलते हैं ना, सो वही ब्लड क्लॉट हो गया एक जगह पे, वो मूव नहीं कर पा रहा है पूरे बॉडी में due to some reasons, due to deficiency of what, so deficiency of vitamin K. So vitamin K की कमी से इनको यहाँ पर ब्लड क्लॉट कर गया है। सो अब देखिए इससे निपटने का कुछ मेन सोर्स है इसके। So main source of vitamin K क्या, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स। तो सबसे अच्छा तरीका है ब्लड फ्लो को बढ़ाने का, यानी कि आपके ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका। देखो vitamin के हो किसके वजह से रहा है, ब्लड सर्कुलेशन रुक गया है, एक जगह पे आके ब्लड क्लॉट हो गया है, तो अब ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाएंगे तो उसके लिए क्या हम लोग को जरूरी है, सो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जैसे कि ब्रोकली हो गया, स्पिनच हो गया। तो देखो इसमें vitamin के में ज़्यादा कुछ नहीं सोचना है, जितने भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स है सब में vitamin के होना है, ठीक है। एक यहाँ पे आप देख सकते हो सोयाबीन और एग्स, ठीक है स्टूडेंट्स। सो ये बात रही आपकी vitamin के के बारे में। सो स्टूडेंट्स हम लोगों को कुल मिलाकर इतने vitamin के बारे में जानना था। एक आपका vitamin एच है स्टूडेंट्स, तो वो हम लोग समझेंगे जब हम लोग vitamin बी को और अच्छे तरीके से क्लासीफाई करेंगे, क्योंकि जो vitamin एच है आपका वो vitamin बी के ही किसी टाइप्स का एक पार्ट है। अब वो पार्ट कौन सा है तो इसको सरप्राइज रखते हैं, जब नेक्स्ट लेक्चर आप लोगों के सामने आएगा तो उसमें आप लोग जानोगे vitamin एच के बारे में, ठीक है ना। तो आइए एक बार फिर से इसको रिवाइज कर लेते हैं। सो vitamin के क्या, इसका केमिकल नेम मेनाक्विनोन, इसका केमिकल नेम मेनाक्विनोन। इसकी इसकी डिफिशियंसी से डिजीज कौन सी होती है, सो ब्लड क्लॉटिंग, है ना। सो ब्लड क्लॉटिंग vitamin के के डिफिशियंसी से, केमिकल नेम मेनाक्विनोन, ठीक है। कुछ मेन सोर्स हैं तो इसको यहाँ पे देखते हुए चलोगे। पीछे चलते हैं तो ये देखिए VitaminE आ गया। अब इसका केमिकल नेम क्या, टोकोफेरॉल, है ना, टोकोफेरॉल। vitamin के में क्या बोला था, मेनाक्विनोन, अब इसका टोकोफेरॉल, क्या, टोकोफेरॉल, ठीक है। अब VitaminD वाला और आसान हो जाएगा क्योंकि कैल्शियम, कैल्शियम टैबलेट आप लोगों को मैंने बताया था, बोन की जो प्रॉब्लम होती है तो उसमें हम लोग कैल्शियम टैबलेट लेते हैं, है ना। सो कैल्शियम से ही आपका आ गया कैल्सी और फेरॉल, सो कैल्सीफेरॉल VitaminD वाला हो गया। VitaminE का टोकोफेरॉल, ये देखो कैल्सीफेरॉल, ये टोकोफेरॉल। नेक्स्ट आपका मेनाक्विनोन, ठीक है ना।
काफ़ी सिंपल है, जब वर्ड्स को पकड़ते चलो, थोड़ा सा उसको उसका फ्रेगमेंटेशन करो, थोड़ा बांटो उसको, समझ में अपने आप आ जाएगा। इसके डिफिशियंसी से कुछ मेल या फिर फीमेल के सेक्सुअल ऑर्गन्स में कुछ फंक्शनिंग में उसके प्रॉब्लम, ठीक है। कुछ मेन सोर्सेज हो गए यहाँ पर आपके VitaminA के। अब देखो VitaminE जब भी दिमाग में आए, जब भी आप लोग देखो कि VitaminE है, तो आप लोगों के दिमाग में इतना आना चाहिए कि जो भी ऑयल्स हैं, ऑयल्स इसका मेन सोर्स है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है ना, कि जो ऑयल है, जितने भी ऑयल्स हैं, जितने भी फूडिंग ऑयल्स हैं, जितने भी ऑयल्स हैं, वो सारे ही आपके VitaminE के मेन सोर्स हैं, ठीक है ना, ठीक है। सो ऑयल्स। अब देखो VitaminD, तो VitaminD जब भी आए तो आपको इतना दिमाग में रखना है कि इसको सनशाइन vitamin भी बोलते हैं। तो यानी कि सनशाइन बहुत मतलब सन की जो सन की जो रेज है, सन की जो लाइट है काफ़ी ज़्यादा गर्म, तो इतना समझ जाओ कि आपका VitaminD का जो मेन सोर्स होगा वो क्या होगा, गर्म भोजन, यानी कि कुछ जिस फूड प्रोडक्ट्स में आपके आपकी हीट ज़्यादा होगी, उष्मा ज़्यादा होगी, उसकी इंटरनल टेम्परेचर ज़्यादा होगा, वही आपका VitaminD का मेन सोर्स। इसकी डिफिशियंसी से, इसकी डिफिशियंसी से रिकेट्स और नौ या फिर नौकनी, बोन्स का आपस में कुछ इस तरीके से बेंड हो जाना या फिर ऐसे एक्सपेंड हो जाना, तो वही है आपका VitaminD से की डिफिशियंसी से हुआ हुआ डिजीज। अब देखो VitaminC, तो सी से समझो स्कर्वी, सी से स्कर्वी, इसका केमिकल नेम भी याद करना इजी हो गया। सी से स्कर्वी हो गया, मतलब एस से होगा स्कर्वी, लेकिन थोड़ा इस वर्ड को पकड़ो ना, स्कर्वी, VitaminC आपका और किसी भी vitamin में ऐसा स्कर्वी सी वाला पार्ट नहीं आता है, तो आपको याद करने में यहाँ पे आसानी हो जाएगी। सो VitaminC से स्कर्वी। नेक्स्ट आपका एस्कॉर्बिक है, देखो ये भी इजी, सी का ही कुछ एक्सेंट आ रहा है, है ना, तो एस्कॉर्बिक एसिड, इसका केमिकल नेम भी याद करना इजी हो गया। कुछ इसके मेन सोर्स, अब देखो VitaminC में साइट्रस फूड, तो साइट्रस फूड देखो सी कितने बार आ गया, सी यहाँ पे बहुत बार आ गया, ये देखो सी बहुत बार आ गया। केमिकल नेम में आपका एस्कॉर्बिक पहला, अब देखो स्कर्वी दूसरी बार में कुछ सी जैसा निकल रहा है ना स्कर्वी। अब देखो साइट्रस फ्रूट में कुछ यहाँ पे, तो ये तो पहला लेटर ही सी है, है ना, तो सी, तो इसका केमिकल नेम, इसके डिफिशियंसी डिजीज और इसका मेन सोर्स, तो साइट्रस फ्रूट, बाकी सारे तो हैं ही, आप देख सकते हो।
तो VitaminC को भी याद करना हमारे लिए आसान हो गया। अब VitaminB, तो बी से रिलेटेड डिजीज कौन सी है, यानी कि बी की डिफिशियंसी से डिजीज कौन सी, तो बेरी बेरी, बेरी बेरी नाम के डिजीज VitaminB की कमी से। देखो कितना आपको याद करने के लिए यहाँ पर बांटा गया कुछ इस तरीके से। सो बेरी बेरी, तो पहला लेटर ही बी है और ये VitaminB बी है, है ना। अब देखो थाइमीन, अब इस थाइमीन के बारे में आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा टाइप्स के बारे में समझना है, मैंने आपसे पहले ही बताया था काफ़ी सारे टाइप्स होंगे इसके। अब कुछ इसके main source, so vitamin B disease कौन सी है, बेरी बेरी है। तो इतना समझ जाओ, मीट या फिर फिश या आपके सी फूड, मीट या फिर सी फूड ये आपके मेन सोर्स हो गए, कहते हैं ना एक मेन सोर्स, मीट या फिर सी फूड, ठीक है। सो VitaminB को भी हमने ख़त्म कर लिया। अब आइए लास्ट हमारा, लास्ट नहीं शुरू बोलेंगे। So vitamin A, so vitamin A retinol, रे रे आ गया ना, फिर आपका vitaminA, तो ए का फिर रे, देखो तो ये देखो ए, ये हो गया आपका ए। अब ये देखो रे, सो ये भी कुछ लग रहा है इस तरीके से। ये दे-, देखो स्टूडेंट्स, ये मैं याद करने के लिए आप लोगों को ऐसा समझा रहा हूँ, ठीक है ना। अब देखो इससे डिजीज कौन सी, सो ए, सो नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी, ठीक है, या फिर इम्प्रॉपर ग्रोथ हो गया, ठीक है ना, infection in throat and chest. अब VitaminA के मेन सोर्स क्या है, so nuts, eggs, fish, green leafy vegetables, ये सारे आपके VitaminA के कुछ सोर्सेज हो गए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स आज, आज हमने क्या पढ़ा, विटामिन्स और उसके, उससे रिलेटेड कुछ डिजीज के बारे में। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग फिर मिलेंगे और जानेंगे VitaminB के और भी कुछ टाइप्स के बारे में। तो आज यहीं पे रहने देते हैं, नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे। फिलहाल आज के लिए थैंक यू सो मच।